अगर दोस्तों आप भी अपने मोबाइल के dialer me कोई भी ऐप छुपाना चाहते हो और आप जानना चाहते हो कि मोबाइल के dialer me app kaise chhupaya jata hai, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि देखो इस वीडियो में मैंने आपको पूरी डिटेल में बताया है। अगर आपको व्हाट्सअप को छुपाना है, इंस्टाग्राम को छुपाना है, फ्री फायर को छुपाना है या फिर कोई भी ऐप आप छुपाना चाहते हो ना अपने mobile mein, तो दोस्तों बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीके से आप छुपा सकते हो। तो आपको क्या करना पड़ेगा, चलिए मैं आपको बताता हूँ। देखो आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले तो आपकी ये जो मोबाइल की सेटिंग है ना, यहाँ पर ओपन कर देना है। अब देखो आपको कोई भी ऐप वगैरह डाउनलोड नहीं करना पड़ता है, आपके मोबाइल के सेटिंग में ही एक ऑप्शन होता है, उसकी मदद से आप app hide कर सकते हो। जब भी आप मोबाइल की सेटिंग में आओगे ना तो कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। अब आपको यहाँ पर नीचे आ जाना है, ठीक है। नीचे आओगे ना, देखो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा, ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पर आपको प्राइवेसी का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको सिंपल से प्राइवेसी का ये जो ऑप्शन है ना, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। प्राइवेसी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर परमिशन हमें बोलेगा और प्राइवेसी बोलेगा, तो आपको सिंपल से प्राइवेसी के ऑप्शन पे फिर से क्लिक करना है। उसके बाद देखो यहाँ पर ऐप लॉक का ऑप्शन आएगा और हाइड ऐप का ऑप्शन आएगा। अब देखो दोस्तों यहाँ से बहुत ही ज्यादा अच्छे से वीडियो वॉच करना है, क्योंकि बहुत मेन पार्ट चालू हो रहा है वीडियो का। अब देखो यहाँ पर हाइड ऐप का ऑप्शन है ना, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद थोड़ी सी लोडिंग ले गए। उसके बाद देखो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा और आपके mobile mein जितने भी ऐप होते हैं ना, वो सारे ऐप यहाँ पर आ जाएंगे। जैसे मेरे सामने सारे ऐप आ चुके हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आप जो भी ऐप को हाइड करना चाहते हो ना, उस ऐप के सामने ये जो बटन होता है ना, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना पड़ता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर कोई ऐप देखते हैं, यहाँ पर फेसबुक है ना, इसके आगे वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद देखो हमें यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन आ रहा है, तो आपको सिंपल से इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद ये क्या बोल रहा है, सेट प्राइवेसी पासवर्ड। तो दोस्तों यहाँ पर नहीं कि हमें एक पासवर्ड सेट कर लेना है, आपको जो भी अच्छा लगे वो पासवर्ड आप यहाँ पर एंटर करना। उसके बाद वेरिफिकेशन के लिए फिर से री एंटर कर देना, ठीक है। री एंटर करोगे तो यहाँ पर आपको एक नेम डालने को बोलेगा। तो दोस्तों ये नेम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जब भी आप पासवर्ड भूल जाते हो ना, यही नेम से आप अपना पासवर्ड रिकवर कर पाओगे। तो नेम यहाँ पर डाल देना। उसके बाद देखो ऊपर आपको चेक मार्क का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक कर देना। क्लिक कर देने के बाद देखो ये क्या बोल रहा है, सेट एक्सेस कोड, ठीक है। तो हमें एक कोड सेट करना पड़ता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ये कोड। तो आपको यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, फिर से सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पर क्या बोल रहा है, सेट एक्सेस कोड। तो कोड कैसे सिलेक्ट करना है, देखो यहाँ पर सबसे पहले हैश डालना है। उसके बाद दोस्तों आप जो भी कोड डालना चाहते हो ना, वो कोड यहाँ पर आप डाल देंगे। जैसे मैं यहाँ पर डाल देता हूँ टू फाइव एट जीरो, ठीक है, ये वाला कोड मैंने डाल दिया। उसके बाद आपको क्या बोलेगा, फिर से हैश डालने को बोलेगा, तो फिर से हैश डालेंगे। देख सकते हैं अभी हमारा ये जो कोड है ना, वो पूरी तरह से तैयार हो चुका है। तो आपको भी पहले हैश लगाना है और बाद में भी आपको हैश लगाना है, तभी आपका कोड ये ले लेगा, नहीं तो नहीं लेगा, ठीक है। उसके बाद देखो चेक मार्क ऑप्शन है ऊपर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है सिंपल से। उसके बाद देखो ये क्या बोल रहा है, सेटअप बोल रहा है, तो नीचे आपको डन का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब देखो यहाँ पर हमने फेसबुक को हाइड कर दिया है। अब ये हाइड वाला ऐप कैसे दिखेगा वो भी बताऊंगा मैं। पहले और ज्यादा ऐप हम यहाँ पर हाइड कर लेते हैं। देखो फ्री फायर है ना, इसको भी हम हाइड करेंगे तो इसके आगे वाले बटन के ऊपर हम क्लिक कर देते हैं, ये हाइड हो चुका है। उसके बाद नीचे आते इंस्टाग्राम आ चुका है, इसके आगे वाले बटन पे हाइड कर देंगे, ठीक है। उसके बाद और एक दो ऐप हम यहाँ पर नहीं हाइड करेंगे, थोड़ा सा नीचे आके देखते हैं यहाँ पर कोई ऐप है क्या। देखो यहाँ पर व्हाट्सअप आ चुका है, व्हाट्सअप को हाइड कर देंगे और यहाँ पर यूट्यूब आ चुका है तो यूट्यूब को भी हाइड कर देंगे। अब देखो यहाँ पर आपको हाइड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सारे ऐप आपको दिखाएगा कि आपने जो जो app hide किए ना वो यहाँ पर आ जाएंगे। तो मैंने ये वाले app hide किए। अब दोस्तों यहाँ से हम बैक आ जाते हैं। सबसे पहले बैक आने के बाद देखो आपने जो भी app hide किए ना वो यहाँ पर शो नहीं करेगा। जैसे कि हमने यहाँ पर इंस्टाग्राम हाइड किया है, फ्री फायर हाइड किया है, यहाँ पर शो नहीं करेगा। अब दोस्तों वो कैसे देखना है आपको, देखो यहाँ पर आपको डायलर मिलता है ना, इसके ऊपर क्लिक करना है। डायलर के ऊपर क्लिक करेंगे, डायलर ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर कीपैड है ना ये वाला, इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ना एक कोड डालना है। कोड क्या डालेंगे, जो हमने कोड रखा था ना वही कोड आपको यहाँ पर एंटर करना है। जैसे मैंने ये वाला कोड रखा था देखो, उसके बाद देखो यहाँ पर हमें बोल रहा है हिडन ऐप, और हिडन ऐप में देखो हमारे सारे ऐप आ चुके हैं।